फ्रेंड्स, आज मैं back button boat neck blouse cutting करके दिखाऊंगी। बैक साइड पे हुक नहीं होगा, ये बटन होगा। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले हमें बैक पार्ट काटना है। फैब्रिक को मैंने यहाँ पे टू फोल्ड किया, यहाँ से ओपन साइड है, यहाँ से जॉइंट साइड है। तो लंबाई आपको अपने हिसाब से लेना है। मैं यहाँ से रखूँगी इस तरफ से। यहाँ पे जो येलो कलर है ये छोड़ देना है। ये जो फैब्रिक है दो कलर का है, नीचे की तरफ येलो है, ऊपर की तरफ रेड है। तो टोटल लंबाई देखिए सिलाई मार्जिन लेके मैं फोर्टीन इंच रखूँगी। आपकी ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। तो पहले इसको सीधा कर लेना है। तो ये डायरेक्ट फैब्रिक पे कटिंग होगा, जिसके कारण यहाँ पे बटन के लिए हाफ इंच छोड़ देना है पहले इस तरफ से। हाफ इंच छोड़ने के बाद ही बाकी मेजरमेंट यहाँ से लेना है। यहाँ पहले मैं शोल्डर रखूँगी, तो शोल्डर आपको अपने हिसाब से लेना है। मैं यहाँ पे देखिए सेवन इंच से दो सौ ज़्यादा रखूँगी। उसके बाद देखिए यहाँ से मैं शोल्डर को डाउन कर लेती हूँ लगभग हाफ इंच। फिर यहाँ से हमें आर्म होल के लिए मेजरमेंट लेना है। मैं यहाँ पे देखिए सिक्स एंड हाफ इंच रखूँगी। तो आपकी ज़्यादा भी हो सकता है या कम भी हो सकता है या सेवन इंच भी हो सकता है, जिसका जितना है उसी हिसाब से लेना है। अभी इसको बराबर मिलाना है। देखिए शोल्डर का मेजरमेंट मैंने जो ये निशाना दिया था यहाँ से मैंने शोल्डर का मेजरमेंट लिया। अभी छाती का चौथा हिस्सा लेना है। देखिए मैं यहाँ से रख रही हूँ एट एंड हाफ, थर्टी फोर का चौथा हिस्सा एट एंड हाफ। उसके बाद मैं यहाँ पे टू इंच रखूँगी। ज़्यादा फैब्रिक अंदर की तरफ नहीं रखना है, जिसके कारण मैं यहाँ पे कम लिया। अभी आर्म होल की गोलाई देना है। यहाँ पे लगभग देखिए हाफ इंच से भी थोड़ा कम है, तीन सूत आसपास यहाँ पे लेना है। और इस तरफ देखिए हल्का सा अंदर की तरफ से लेना है इस तरह से। टोटल देखिए यहाँ पे जितना छाती है उसे वन इंच कम रखूंगी मैं कमर के लिए। तो यहाँ पे मैं नाइन एंड हाफ इंच रखूंगी। अभी यहाँ पे नेक का चौड़ाई लेना है, मैं यहाँ पे फोर इंच रखूंगी। देखिए यहाँ से अभी दोनों पॉइंट को मिलाना है। नेक डिप लेना है तो यहाँ से मैं फोर इंच रखूंगी। अभी नेक डिप देखिए मैं थ्री एंड हाफ इंच रखूंगी। तो बोट नेक पे neck deep three and half inch देने से फिटिंग सबसे ज़्यादा अच्छा होता है। फिर भी अगर किसी को थोड़ा ज़्यादा चाहिए तो फोर इंच ले सकते हो।
तो अब इसको काट कर लेना है। देखिए यहाँ पे मैंने काट कर लिया और यहाँ पे और एक बात रह गया है, आर्म होल मैंने सिक्स एंड हाफ इंच लिया, तो मेरा आर्म होल कितना था, सिक्सटीन इंच था, सिक्स। तो देखिए यहाँ पे शोल्डर पे यहाँ पे सिलाई पे हाफ इंच दबेगा। उसके बाद जब आस्तीन जोड़ेगा तब यहाँ से भी लगभग हाफ इंच के आसपास माइनस होगा। फिर यहाँ से हमें मेजरमेंट लेना है। देखिए इस तरह से, देखिए यहाँ पे हो रहा है एट इंच, एट मतलब सिक्सटीन है, लेकिन ये जो फिटिंग्स होगा ब्लाउज फिटिंग्स के टाइम वन इंच हमें यहाँ पे लूजिंग मिलेगा। तो देखिए इस तरफ आगे है। तो बोट नेक पे आपको हमेशा फिटिंग्स भी वन इंच ज़्यादा करके देना है टोटल, और आर्म होल भी थोड़ा लूज लेना है, जिसके कारण मैंने यहाँ पे सिक्स एंड हाफ इंच लिया। तो इस तरह से मेजरमेंट लेने के बाद अगर आपका आर्म होल का मेजरमेंट यहाँ पे छोटा होता है, काटने के पहले आपको ये मेजरमेंट लेना है, अगर छोटा होता है तब थोड़ा नीचे की तरफ लेके आना है, अगर ज़्यादा होता है उस टाइम पे थोड़ा सा ऊपर की तरफ देना है। आपका साइज ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकते हैं। तो ब्लाउज का पूरा मेजरमेंट लेने के बाद आप आर्म होल एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा। काटने के पहले, काटने के बाद ये नहीं हो सकता है, काटने के पहले आपको चेक करके देखना है आपका कितना है, उसी हिसाब से आपको ये मेजरमेंट लेना है, तो आपका आर्म होल पे कोई भी दिक्कत नहीं होगा। ये जो यहाँ पे बाद में अलग करूँगी मैं, अभी ऐसे रख दूंगी। फिर देखिए यहाँ पे टैक्स के लिए निशाना देना है। मैं फोर एंड हाफ इंच पे रखूँगी, ऊपर की तरफ देखिए मैं फाइव इंच उठाऊंगी इस तरह से, ये टक्स होगा। यहाँ पे हल्का सा काट लगा के रखना है। तो इस तरफ देखिए जो मैंने एक्स्ट्रा लिया था इसको छोड़ देना है। यहाँ पे देखिए निशाना को हमें बाहर की तरफ रखना है, ये एक्स्ट्रा है क्योंकि फ्रंट पे ओपन नहीं होगा, जिसके कारण हमें यहाँ पे जो एक्स्ट्रा लिया था ये अभी यहाँ पे नहीं चाहिए। देखिए आप यहाँ से जो मैंने एक्स्ट्रा लिया बाहर की तरफ रखा है। उसके बाद जैसे ये है बिल्कुल वैसे पहले निशाना देना है। अब इसको हटा लेना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रंट आर्म होल पे हमें शेप देना है, पौने एक इंच का यहाँ पे शेप देना है, पौने एक। बोट नेक पे आपको ये शेप जरूर देना है, नहीं तो फ्रंट साइड पे आपका बहुत ज़्यादा फैब्रिक फुला हुआ रहेगा। अभी देखिए इस तरफ से हमें वन इंच एक्स्ट्रा लेना है। मैं टैक्स थोड़ा ज़्यादा करके रखूँगी, जिसके कारण यहाँ पे वन इंच लिया। अगर आपको ये टैक्स है बहुत ज़्यादा रखना है उस टाइम पे आप यहाँ पे one inch, one and half inch भी ले सकते हो। तो देखिए मैं यहाँ पे वन एंड हाफ इंच रख देती हूँ, अगर बाद में ज़्यादा होगा तो एक्स्ट्रा काट लूँगी, क्योंकि देखिए ज़्यादा होने से कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन कम होने से थोड़ा प्रॉब्लम होगा। फिर नीचे की तरफ देखिए यहाँ पे मैं वन इंच एक्स्ट्रा रखूँगी।
तो देखिए मैंने वन इंच क्यों लिया, इस तरफ भी मैं टैक्स रखूंगी, इस तरफ भी मैं टैक्स रखूंगी, जिसके कारण मैंने यहाँ पे वन इंच एक्स्ट्रा लिया। तो अब इसको भी काट कर लेना है। अभी देखिए इसमें टैक्स के लिए निशाना देना है। आप चाहो तो फैब्रिक पे भी दे सकते हो या आप चाहो तो अस्तर पे भी दे सकते हो। यहाँ से देखिए सबसे पहले आपको शोल्डर से मेजरमेंट लेना है। शोल्डर से आपको बास्ट पॉइंट निकाल लेना है। यहाँ पे देखिए bust point nine and half inch पे है, लेकिन हमें हाफ इंच सिलाई मार्जिन के लिए एक्स्ट्रा लेना है। यहाँ पे सिलाई होगा जिसके कारण हमें हाफ इंच ज़्यादा लेना है, तो मैंने यहाँ पे टेन इंच पे लिया। अभी इसके बराबर करके हमें यहाँ पे फ्रंट फ्रंट पे जो टास्क होता है ये आपको जरूर फुल बास्ट के हिसाब से देना है। तो जितना आपका फुल बास्ट होगा उसका दसवां भाग लेना है। जैसे ये थर्टी एट फुल बास्ट है तो थर्टी एट का दसवां भाग है थ्री पॉइंट एट, यहाँ पे आपको जरूर देना है। तो ये सीधा नीचे की तरफ लेके आना है यहाँ पे। फिर इस तरफ देखिए कहाँ पे टैक्स देना है। यहाँ से देखिए मैं लगभग फाइव इंच पे रखूँगी इसको, इसके साथ मिलाना है, सीधा लेके आना है हमें फोर इंच तक लेके आऊँगी इस तरह से। देखिए यहाँ पर जो टैक्स होता है इसके लिए एक्स्ट्रा फैब्रिक लेने का कोई ज़रूरी नहीं होता है। जो गुलाई होता है गुलाई के कारण यहाँ पे कवर हो जाता है। अभी जो टैक्स है सीधा रखना है, टू एंड हाफ इंच पे रखूँगी मैं इस इतना तक। जितना मैं नीचे की तरफ एक्स्ट्रा लिया उतना ही यहाँ पे टैक्स होगा। तो वन इंच लिया था तो यहाँ पे वन इंच का टैक्स होगा। तभी देखिए इस तरफ कहाँ पे देना है। यहाँ पे देखिए मैं, आप चाहो तो सीधा भी रख सकते हो या चाहो तो आप हल्का सा तिरछा भी कर सकते हो। यहाँ पे देखिए मैं फोर एंड हाफ इंच पे रखूंगी, हल्का सा तिरछा रखूंगी, मैं सिक्स इंच पे रखूंगी यहाँ तक। तो ये भी देखिए सेम हमें वन इंच का देना है। जितना मैंने एक्स्ट्रा लिया उतना ही यहाँ पे आपको टैक्स देना है, ज़्यादा आप नहीं दे सकते। देखिए सेम निशाना मैं अस्तर पे लगाऊंगी और इस तरफ देखिए आप अपने पसंद के हिसाब से यहाँ पे टक्स दे सकते हो, चाहो तो यहाँ पे देखिए मैं टू इंच भी लगा सकती हूँ इस तरफ से। तो जितना आपको टैक्स देना है आप उतना यहाँ पे दे सकते हो। और नॉर्मली जिस तरीके से मैं आस्तीन काटती हूँ उसी तरह इसमें भी आस्तीन काट लेना है। तो यहाँ पे कटिंग कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो पे मैं सिलाई दिखाऊंगी। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद भी कहीं पे दिक्कत होता है आप हमें जरूर कमेंट में बोल सकते हो। वीडियो पसंद आने पे एक लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मुलाकात होगा दूसरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।